नमस्कार दोस्तों, all टीईटी तैयारी चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए डेली अखबार के माध्यम से जो भी न्यूज प्रकाशित की जाती है, सुबह सुबह मैं आप सभी के बीच में लाने की पूरी कोशिश करता हूं। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति को परीक्षा उन्नीस, बीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त को, रिजल्ट नवंबर में, दिसंबर में बटेंगे नियुक्ति पत्र, इसी माह आएगी bpsc से वैकेंसी। ये पटना से न्यूज आ रही है, ये बहुत ही बड़ी न्यूज है। राज्य में पहली से बारहवीं कक्षा तक के एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा उन्नीस, बीस, छब्बीस एवं सत्ताईस अगस्त को लिखित परीक्षा ली जाएगी। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा राज्य में विभिन्न सेवाओं के दो लाख पंद्रह हजार चार सौ अड़सठ अड़सठ पद नियुक्ति के लिए ही ली जाने वाली परीक्षा एवं इंटरव्यू का कैलेंडर गुरुवार को जारी किया गया है और उसी में राज्य में पहली से बारहवीं कक्षा तक के एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा ली जाने वाली लिखित परीक्षा की भी तिथियां घोषित की गई है। इसी माह बिहार लोक सेवा आयोग से वैकेंसी जारी हो जाएगी। बिहार लोक सेवा आयोग ने वैकेंसी का प्रारूप शिक्षा विभाग को भेज दिया है ताकि विज्ञापन में किसी तरह की त्रुटि नहीं रहे। उच्च पदस्थ सूत्रों के मुताबिक दो दिन के अंदर बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा भेजे गए विज्ञापन के प्रारूप पर शिक्षा विभाग की मुहर लग जाएगी और उसके साथ ही वह बिहार लोक सेवा आयोग को वापस की जाएगी और उसके बाद आयोग विज्ञापन जारी करेगा। विज्ञापन इसी माह आएगा और नियुक्ति शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का रिजल्ट नवंबर तक जारी हो जाएगा। दिसंबर के अंत तक चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। कक्षा एक से पांच तक के शिक्षक पदों के लिए होने वाली परीक्षा के प्रश्न इंटरमीडिएट कक्षा नौ व दस के शिक्षक के लिए स्नातक और कक्षा ग्यारह बारह के शिक्षक पद के लिए प्रश्न स्नातकोत्तर स्तर के होंगे। प्राथमिक कक्षा के शिक्षक पद पर आवेदन के लिए अभ्यर्थी को टीईटी या ctet होना अनिवार्य होगा, जबकि उच्च और उच्चतर माध्यमिक कक्षा के शिक्षक पद के लिए एसटीईटी उत्तीर्ण होना जो है वो अनिवार्य होगा। नियुक्ति में नियोजित शिक्षकों को अधिकतम उम्र सीमा में छूट। राज्य में बिहार लोक सेवा आयोग की लिखित परीक्षा के आधार पर होने वाली स्कूली शिक्षकों की नियुक्ति में नियोजित शिक्षकों के लिए अधिकतम आयु सीमा शिथिल कर दी गई है और इसके साथ ही नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली के प्रवृत्त होने के पूर्व माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एसटीटी 2019 में उत्तीर्ण प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को भी अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्षों की छूट जो है वो दी गई है। जो फ्रेश अभ्यर्थी हैं उनको 10 वर्ष की छूट और जो नियोजित शिक्षक हैं उनके लिए कोई उम्र सीमा ही नहीं रखा गया है।
तो यानी कि BPSC पूरी तैयारी में है, शिक्षा विभाग जो है वो पूरी तैयारी में है। इसी माह की बात की जा रही है, यानी कि दो से तीन दिनों में आप सभी को विज्ञापन दिखाई देगा, क्योंकि जिस प्रकार से तैयारी चल रही है उस प्रकार से ऐसा लग रहा है कि बिहार में BPSC के माध्यम से शिक्षकों की बहाली होगी। परीक्षा भी अगस्त में तय कर दिया गया है, रिजल्ट नवंबर में और दिसंबर में नियुक्ति पत्र की बात की गई है। तो जो भी हमारे साथी हैं वो तैयारी कर रहे हैं, उन सभी साथियों को अग्रिम शुभकामना है all टीटी तैयारी चैनल की तरफ से। आज सभी अखबारों ने इस न्यूज को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। पूरे बिहार में शिक्षक बहाली को लेकर के आज की न्यूज जो है वो प्रकाशित की गई है, क्योंकि तिथियां बहुत जरूरी थी कि किस तिथि में परीक्षा लिया जाएगा। कई साथी का कहना है कि फॉर्म तो अप्लाई किया नहीं गया, लेकिन परीक्षा की तिथि पहले ही बता दिया गया। देखिए, BPSC के माध्यम से जो भी परीक्षा होती है वो ससमय होती है, उसमें कहीं से डिले की कोई बात नहीं है। आपने सुना होगा जो BPSC के अध्यक्ष है उन्होंने भी यही कहा था कि परीक्षा की तिथि वही रहेगी, फॉर्म में थोड़ा डिले हो रहा है, कुछ अंश ऐसे हैं जिसके ऊपर में मंथन जरूरी है, क्योंकि बाद में जाकर के कोई मामला ना फंसे। तो आप सभी तैयारी करिए और जम के तैयारी कीजिए, क्योंकि तैयारी तो थोड़ी सी कठिन जरूर है, लेकिन आपसे ये कठिन नहीं है, आपके लिए ये बहुत ही आसान होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि इंसान से बड़ा कोई नहीं है। इंसान ही सिलेबस तय किया है, इंसान ही प्रश्न पत्र बनाएगा और इंसान ही प्रश्न को सॉल्व करेगा। इस मंत्र को लेकर के आप तैयारी जम के कीजिए, सफलता जरूर मिलेगी। आप बने रहिए all टीटी तैयारी चैनल के साथ। पल पल की अपडेट आप सभी को देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।
सब्सक्राइब कीजिए और टीईटी तैयारी को दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारा वीडियो आपको सबसे पहले मिले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी उसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री।